किसान भाई welcome to Irfanul nursery. आज नवंबर का 20 तारीख है और मैं आपको दिखा रहा हूँ कश्मीरी एप्पल बेर का कलर कितना बढ़िया आया है और इसका हार्वेस्टिंग होने वाला है जब एक डेढ़ महीने के बाद इसका हार्वेस्टिंग शुरू होगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि किस हद तक मैच्योर हुआ है हर एक फ्रूट। तो इसमें कलर जो है आप समझोगे कैसे कि एक फ्रूट मैच्योर हो चुका है। तो जब एक फ्रूट मैच्योर हो जाता है तब इसका कलर पूरा रेड हो जाता है। यही इस कश्मीरी एप्पल बेर का सबसे बड़ा खास बात है। और रेड कलर, हर एक रेड कलर का जो फल है वो बहुत स्वादिष्ट होता है, मीठा होता है। और अगर आप इसको मार्केट में सेल करने के लिए लेके जाते हो तो कस्टमर की ध्यान को अपने ओर खींचता है वैरायटी। इस वैरायटी इतना बढ़िया है और इसका टेस्ट की तुलना आप गुड़ से कर सकते हो, ये बिल्कुल मीठा से। तो आज का इस वीडियो का टॉपिक हमारा यही है कि अभी आप कैसा ट्रीटमेंट इसमें करेंगे ताकि आपको फ्रूटिंग बहुत ज़्यादा मिले और आपको प्राइस अच्छा मिले, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, हर दस दिन, दस बारह दिन में एक बार आपको ग्रो ग्रेस आप स्प्रे करो। उससे क्या होता है, फल बड़ा होता है और क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी होता है और जो मतलब कीड़ा वीड़ा सब भाग जाता है। तो क्वालिटी अच्छा करने के लिए ग्रो ग्रेस आप दे सकते हो। और एक चीज़, बोरोन, बोरोन आप दो पर लीटर पानी में डेढ़ ग्राम और सर्फ पर लीटर पानी में ढाई ग्राम, उस दोनों चीज़ को मिलाना है, उसको स्प्रे करना है। अगर आप इसको स्प्रे करते हो तो इसका भी काम सेम ही है, फल की क्वालिटी इसका ज़बरदस्त होगा और फल का एक एक फल का साइज़ लगभग 100 ग्राम 110 ग्राम होगा। जैसे कि ये फल है, आप देख सकते हैं, जब हर एक फल ऐसा हो जाएगा तब इसको हार्वेस्ट किया जाएगा। तो इसी फल का डिमांड मार्केट में सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो एक महीने पहले ऐसा फल का हार्वेस्ट किया जाएगा और अभी इसका कीमत थर्टी से फोर्टी रुपी पर किलो चल रहा है अभी इस होलसेल मार्केट में, ठीक है। तो हमें तोड़ के लेके नहीं जाना पड़ेगा, वो खुद आके हमारे बाग से फल तोड़ के लेके जाएंगे। तो आप समझ सकते हैं कि ये जो वैरायटी है वो कितना डिमांडेबल है और कितना प्रॉफिटेबल है। और इसमें ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत कम मेहनत पे आप इसको आसानी से उगा सकते हो। और एप्पल बेर की सबसे बड़ा खास बात यही है कि ये किसी भी बंजर ज़मीन में भी बहुत आसानी से उग जाता है। और इसमें कस्टमर जो किसान होते हैं उसका लॉस होने का चांसेस बहुत कम है, इसीलिए मार्केट में ट्रेंडिंग में चल रहा है। एप्पल बेर की कोई भी वैरायटी हो तो हर एक किसान के आ, किसान को इसका फार्मिंग ज़रूर करनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें लॉस होने की चांसेस बहुत कम है, इसलिए मैं बार बार आ, इसके बारे में वीडियो में यूट्यूब में डालता हूँ ताकि आपको सही जानकारी मिले। और जितने भी बाग आज तक मैंने आपको दिखाया है, हर एक बाग में ज़बरदस्त फ्रूटिंग आया है। तो इस बात से आप समझ सकते हैं कि ये वैरायटी कितना प्रॉफिटेबल है। अभी जो है पूरा बाग मैं आपको दिखा रहा हूँ घुमा घुमा के। जो जो रेड रेड आपको दिखा, दिख रहा है वो है एप्पल बेर और बिल्कुल सजा हुआ है। अभी इतना बड़ा नहीं हुआ, इसलिए इतना आप समझ नहीं पा रहे हो। ज़्यादा समझने के लिए मैं आपसे यही कहूँगा कि आप खुद आके देखो, ठीक है? अगर आप आना चाहते हो तो भी आप आ सकते हो, हमारे बाग में विजिट कर सकते हो। तो किस मात्रा का फ्रूटिंग आया है एक एक प्लांट में, तो ब्रांच टूटने की नौबत आ रहा है। एक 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 ब्रांच में एक से डेढ़ किलो फल, ठीक है? किसान भाई आप देख लीजिए पूरा बाग कि एक एक ब्रांच में एक डेढ़ किलो फल जो बिल्कुल रेड हो चुका है। और आप देखिए इस जगह पर बहुत अच्छा फ्रूटिंग आया है, बिल्कुल रेड हो चुका है, फुल मैच्योर है, इसका मीठापन काफ़ी हद तक हो चुका है। तो किसान भाई आई होप कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही नॉलेजेबल रही होगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आ, बिल्कुल हेल्प, बहुत हेल्प किया होगा आज का वीडियो। आ, और ऐसे ही वीडियो हम लाते रहते हैं। अगर आप में से किसी का भी इस प्लांट का रिक्वायरमेंट रहती है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ और तब तक के लिए गुड बाय।